नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं और खुशखबरी बताऊंगा आपको PubG से रिलेटेड। अगर आप PubG के दीवाने हैं या PubG खेलना चाहते हैं या खेलते थे या आगे आपने PubG खेलने की सोची थी तो आपको ये वीडियो कुछ खुशी की न्यूज़ देने वाली है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि भारत सरकार ने India के अंदर PubG पर पूरी तरह से बैन लगा दिया है। PubG के ऊपर पाबंदी लग चुकी है India में और ये सभी बात आप सब जानते हैं। अगर आप PubG के पसंद करते थे, PubG को आप खेलते थे तो आप इस न्यूज़ के बाद थोड़े दुखी ज़रूर हुए होंगे। लेकिन आपने दोस्तों ये नोटिस किया होगा कि जिनके फ़ोन के अंदर PubG एप्लीकेशन है वो ऑलरेडी अभी भी PubG खेल रहे हैं या खेल सकते हैं, वो आपकी एप्लीकेशन बंद नहीं हुई है। लेकिन आपको दिक्कतें कहाँ आ रही है, सिर्फ आपको PubG जो है वो लेटेस्ट वर्जन में अपडेट करने को नहीं मिल रहा। जब आप प्ले स्टोर में जा रहे होंगे PubG को इंस्टॉल करने के लिए, अपडेट करने के लिए, तो यहाँ पर ना ही आप उसे अपडेट कर पा रहे हैं और ना ही यहाँ पर जो नए यूज़र हैं वो इसको इंस्टॉल भी नहीं कर पा रहे होंगे। और बहुत से लोगों ने तो कुछ तिगड़म लगाने के चक्कर में अपनी जो पहले से इंस्टॉल थी एप्लीकेशन उसे भी डिलीट कर दिया अपने फ़ोन से। तो अब वो और भी समस्या या उनको परेशानी हो रही है PubG के बिना। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि PubG के ऊपर सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि बैन क्यों लगाया गया था। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत सरकार ने बहुत सारी एप्लीकेशनों के ऊपर बैन लगाया था और वो बहुत सारी एप्लीकेशन जो थी वो चाइनीज़ एप्लीकेशन थी और उन्हीं के साथ PubG को भी बैन लगाया गया था, यही बताकर कि ये जो एप्लीकेशन हम चाइनीज़ एप्लीकेशनों को जो गवर्नमेंट ने बैन लगाया था कि वो इंडियन यूज़र का डाटा चोरी करके बाहर बेचते हैं। तो इन्हीं सारी चाइनीज़ एप्लीकेशनों में से एक एप्लीकेशन PubG भी थी। लेकिन क्या आप ये भी जानते हैं कि PubG जो एप्लीकेशन या PubG जो गेम है वो चाइना का गेम नहीं है, चाइना का प्रोडक्ट नहीं था। वो PubG जो है वो कोरियन एप्लीकेशन है, कोरिया का गेम है वो, लेकिन फिर भी उसके ऊपर बैन लगा दिया गया। जैसे कि गवर्नमेंट ने बोला था कि चाइनीज़ एप्लीकेशनों को बैन लगाया जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ कोरिया की एप्लीकेशन को भी बैन लगाने का ऐसा क्या कारण था? तो दोस्तों कारण ये था कि PubG बेशक कोरिया का गेम था, लेकिन जो उसे पब्लिश करने वाली कंपनी थी, यानी कि उसको जो पब्लिश कर रही थी, जो उसको प्रमोशन कर रही थी, तो वो जो कंपनी थी वो टेंसेंट। जैसे कि आप PubG को जब ऑन करते होगे तो आपकी स्क्रीन के ऊपर टेंसेंट का आपको एक पहले स्क्रीन पे आपको दिखता होगा उनका लोगो, उसके बाद आपका गेम चलता था। तो जो टेंसेंट जो कंपनी है वो चाइनीज़ कंपनी थी और उसी के पास राइट्स थे इस गेम को प्रमोट करने के या पब्लिश करने के। तो दोस्तों PubG इसी कारण से बैन लगाया गया क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं चाइना का भी इन्वॉल्वमेंट था। तो दोस्तों अब क्या हो रहा है, अब जैसे क्योंकि PubG India में बहुत बड़ी तादाद में उसके यूज़र हैं, PubG को बहुत सारा घाटा भी हुआ इसी वजह से, तो उन्होंने क्या करा है कि PubG का जो कॉन्ट्रैक्ट था टेंसेंट के साथ, जो चाइनीज़ कंपनी टेंसेंट के साथ जो उसका कॉन्ट्रैक्ट था, उसको अब उन्होंने रद्द कर दिया है। जी हाँ, रद्द कर दिया है। तो ये एक बहुत बड़ा कदम है कि PubG India में आने के लिए एक बहुत बड़ा कदम है, क्योंकि सबसे बड़ा जो कारण था PubG के ऊपर बैन लगाने का वो यही था क्योंकि टेंसेंट PubG के साथ जुड़ा हुआ था, जो कि वो चाइनीज़ एक कंपनी है। तो अब PubG ने चाइनीज़ कंपनी टेंसेंट के साथ अपना जो करार था वो तोड़ दिया है, अब अपने आप को टेंसेंट से अलग कर लिया है, यानी चाइना से अलग कर लिया है। तो अब एक वो फ्री कंपनी हो चुकी है PubG, और उसके साथ ही अब वो एक एक इंडियन पब्लिशर को ढूंढ रहे हैं और यहाँ पर देखते हुए वो, क्योंकि यहाँ पर India में बहुत बड़ी तादाद में PubG के यूज़र हैं, तो वो यहाँ के ही किसी अब कंपनी से लिंक कर रहे हैं, कंपनियों से बात कर रहे हैं और यहीं पर कोई वो अपना प्रमोशन करने के लिए, जैसे कि टेंसेंट उनको प्रमोट करती थी, तो यहाँ पर कोई लोकल प्रमोशन करने के लिए एक कंपनी की तलाश में है। तो दोस्तों इस तरह से PubG लगातार एक के बाद एक अपने कदम आगे बढ़ा रहा है India के अंदर दोबारा से अपने बैन को ख़त्म करने के लिए। तो अभी जो है गवर्नमेंट के साथ उनकी कंटिन्यू बात चल रही है, लगातार हमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव न्यूज़ भी सुनने में आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे चल के क्या होता है। लेकिन खुशखबरी यही है कि PubG जो मेन कारण से जिसके ऊपर PubG के ऊपर बैन लगाया था वो कारण उन्होंने अब दूर कर दिया गया है, यानी कि चाइनीज़ कंपनी के साथ उन्होंने अपना जो करार था वो तोड़ दिया है। अब वो India की कंपनी को ही पब्लिश करने का यहाँ पर कॉन्टैक्ट देने के भी फिराक में लग रहे हैं। PubG के जो ऑनर या PubG को बनाने वाले वो India के साथ ही अब कॉन्टैक्ट अपना करना चाहते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कदम होगा अगर India की किसी कंपनी को PubG को प्रमोट प्रमोट करने या पब्लिश करने का अगर कॉन्टैक्ट मिलता है तो ये भी बहुत बड़ा कदम होगा उसको unbanned करने का, क्योंकि इससे डायरेक्ट इनकम जो होगी वो इंडियन गवर्नमेंट को भी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर हम उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत जल्दी आने वाले समय में PubG, क्योंकि एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन है, बहुत बड़ा उसका कारोबार है, वो India में कभी भी अपने आप को बैन होता हुआ नहीं देखेगा। वो हर एक उचित कदम उठा रहा है और आगे भी उठाएगा कि जल्द से जल्द वो India में बैन हटा सके। तो दोस्तों जैसे ही आगे अपडेट आएगी हम आपको ज़रूर आपको इस बारे में बताएंगे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, क्योंकि ये न्यूज़ भी आपको बतानी बहुत ज़रूरी थी ताकि आपको थोड़ा सा खुशी मिले कि अब जल्द से जल्द PubG आपके फ़ोन में दोबारा से चलेगा और आप उसका लुत्फ़ उठा पाएंगे। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।